Hi guys, welcome to Smart Commerce Classes. My name is Anshul Mittal and in today's video we will be starting with the second chapter of ACCA F7 and the name of the chapter is Tangible Non-Current Assets. तो before I start this chapter, मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ कि this chapter is directly related with your F3. ठीक है, F3 से ये डायरेक्टली रिलेटेड है। अब पॉइंट जो है इम्पॉर्टेंट वो ये है, जिन बच्चों ने एग्जम्पशन ली है F1 to F4 की, ठीक है, उन स्टूडेंट्स को F3 की वो videos जो हैं वो देखना ज़रूरी है, क्योंकि जिन्होंने F1 to F4 की एग्जम्पशन ली है उनको ये चीज़ नहीं पता होगी कि ACCA के अंदर रीवैल्यूएशन, डेप्रिसिएशन, इसका क्या ट्रीटमेंट होता है और यहाँ पे accumulated depreciation, depreciation की क्या वर्थ होती है। इनको थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी समझने में। तो आई हाईली रिकमेंड जिन भी स्टूडेंट्स ने एग्जम्पशन ली है F1 to F4 की, वो स्टूडेंट्स मेरी F3 की video ज़रूर देखें। इनका जो लिंक है इन videos का वो तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन के अंदर ये दोनों लिंक्स तुम्हें मिल जाएंगे, वहाँ से ये video ज़रूर देखना। जिनको डेप्रिसिएशन के बारे में नॉलेज बिल्कुल नहीं है उनके लिए तो हाईली रिकमेंडेड है कि वो दोनों videos पूरी पूरी देखें, और जिनको डेप्रिसिएशन की नॉलेज है, थोड़ी बहुत नॉलेज है और कुछ चीज़ें भूल चुके हैं, वो सिर्फ उस पार्ट को फास्ट फॉरवर्ड करके स्पेसिफिक पार्ट देख सकते हैं। ठीक है, इस चैप्टर के अंदर वो सारे पार्ट्स मैं कराऊंगा but not in detail. I would expect, because this is professional level, professional या स्किल लेवल बेसिकली, तो स्किल लेवल में I will expect कि बच्चों को इस चैप्टर की थोड़ी बहुत नॉलेज है, क्योंकि जैसे धीरे धीरे हम ऊपर जाते रहते हैं, ठीक है, नॉलेज में, तो हमसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि पुरानी नॉलेज हमें होगी। जब भी तुम एक लेवल क्रॉस करके नेक्स्ट लेवल पे जाओगे, इस लेवल पे अब तुम आ जाओगे, तो it is expected कि इस लेवल की तुम्हारे को थोड़ी बहुत नॉलेज है। जब तुम यहाँ से इस लेवल पे आओगे तो यहाँ से तुमसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि तुम्हें इस लेवल की नॉलेज है। ठीक है, तो ये याद रखना, जो भी पुराना पढ़ा है हमें वो पता होना चाहिए। तो यहाँ पे हम उस video का इफेक्ट करेंगे। मैं तुम्हारे को लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वो ज़रूर कर लेना। So let's start with this chapter guys. So सबसे पहले आता है हमारा Tangible Non Current Asset में <clears throat> ये पार्ट। जैसा कि मैंने प्रीवियस video में बताया था कि यहाँ पे तुम्हें इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ज़रूर ज़रूर लिखने हैं, तो ये लिख के अपनी कॉपी में जो एक मैंने बताई थी फर्स्ट video में वो बना लो और उसमें लिख दो international accounting standard 16 is property plant and equipments, और पेज नंबर इसका दे दो जो तुम्हारी बुक का है, पेज नंबर 24।
ठीक है, IAS 16 is property plant and equipment. अब एक बार इसकी थोड़ी सी थ्योरी पढ़ते हैं, विच इज़ इंपॉर्टेंट। ऐसा नहीं है कि थ्योरी इंपॉर्टेंट नहीं है। कुछ स्टूडेंट्स मुझे बोल रहे थे कि सर आप जल्दी जल्दी F7 करा दो, ये तो F3 से लिंक है, थ्योरी वगैरह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है गाइस, कुछ थ्योरी हमें पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, जो जल्दी जल्दी कराना है वो जल्दी कराऊंगा, I will not waste your time. तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट ये हमें पता है, these are property plant and equipment are tangible assets held by the entity for more than one accounting period for the use in production and supply of goods, for rental to others और for administrative purpose. These are property plant and equipments, ये सबको पता होगा। अब रिकग्नाइजेशन, रिकग्नाइजेशन मतलब हम कॉस्ट के अंदर, कॉस्ट में क्या-क्या इंक्लूड करते हैं। ठीक है, ये चीज़ हमने वहाँ पे भी पढ़ी थी F3 में, बट यहाँ पे मैं जल्दी से बता देता हूँ। तो यहाँ पे हम क्या-क्या इंक्लूड करेंगे। An item of property, plant and equipment should be recognized as an asset, first thing, when it is probable that future economic benefits associated with the asset to flow to the entity. The cost of asset can be measured reliably. हम बुक्स में एसेट की कॉस्ट तभी करेंगे जब हमें पता है कि फ्यूचर में हमें ये एसेट बेनिफिट देगा, क्योंकि प्रोडक्शन वगैरह में एसेट हमारा यूज़ होता है और कॉस्ट हम उसकी मेजर कर सकते हैं। अगर कि किसी एसेट की हम कॉस्ट मेजर नहीं कर सकते तो हम उसको यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेंगे। फर्स्ट थिंग, बिल्कुल सिंपल सी बात। नेक्स्ट, इनिशियल मेजरमेंट। अब जो मैं ऊपर कॉस्ट की बात कर रहा था वो ये पॉइंट यहाँ पे आएगा, इनिशियल मेजरमेंट, कि इनिशियली जो हम कॉस्ट ऑफ एसेट लिखते हैं तो कॉस्ट ऑफ एसेट में क्या-क्या चीज़ इंक्लूड होती है और किस-किस चीज़ को हम एक्सक्लूड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, ये वैसे मैंने ऑलरेडी कराया हुआ है बट स्टिल एक बार करा देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने एक कार परचेज करी for Indian currency 10 lakh, plus I have paid for insurance 25,000, plus I have paid road tax of 15,000, plus I have paid for accessories like 20,000, okay, plus I paid for like registration, and for registration इसके चार्जेस मेरे आए 50,000, plus I paid for like after 2 days कुछ इसमें प्रॉब्लम हो गई तो मुझे इसको रिपेयर कराना पड़ा, उस रिपेयर के मैंने 30,000 एक्सपेंस करा है। तो this was for insurance, this was for मेरा road tax, this amount was for accessories, and this amount was for RC, that means registration charges, और ये थी इसकी रिपेयर। तो जब मैं एसेट को अपनी बुक्स में कॉस्ट पे लिखूंगा तो what should be the value. So cost के अंदर इसमें से कौन सी कॉस्ट आएगी कौन सी नहीं आएगी वो हमें यहाँ से पता चलेगा। सबको पता है, I know, सारे बहुत स्मार्ट हो तुम, तुम्हें बड़ी नॉलेज है, एफ थ्री में तुम अच्छे नंबर से पास हुए हो तो तुम्हें सबको पता होगा। स्टिल मैं कहूँगा एक बार देख लो, हो सकता है कुछ नया मिल जाए, एक्चुअली है नया तभी मैं करा रहा हूँ। So an item of property, plant and equipment should be initially measured at cost, and cost includes all cost involved in bringing the asset to the working condition. That means मैं इसको बोलता हूँ एसेट को स्टार्ट करने से पहले का खर्चा उसकी कॉस्ट में ऐड होता है। एसेट को स्टार्ट करने से पहले का खर्चा, that means जब वो बाइक, अ, <coughs> कार तुम्हारे पास आई, यहाँ तक आने के बाद तुम कार को स्टार्ट करके चला सकते थे, यूज़ कर सकते थे और तुमने करा भी। बाद में कुछ रिपेयर्स का इसका खर्चा हुआ, तो जो ये रिपेयर्स का खर्चा हुआ है ये हमारा कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होगा। ये सारा खर्चा करने के बाद ही एसेट वॉज कि मैं उसको चला सकूं, तो स्टार्ट करने से पहले का खर्चा मेरी कॉस्ट में ऐड होता है। मैं टोटल नहीं कर रहा इसका, नॉट रिक्वायर्ड। आगे it also include in its initial cost, uh, capital cost such as cost of site preparation, delivery cost, installation cost, borrowing cost, that is accordance with IAS 23। ये हम आगे जाके पढ़ेंगे। ये सारी कॉस्ट भी इसके अंदर ऐड होगी, जैसा मैंने तुम्हें ये एग्जांपल दिया है कि ये कॉस्ट प्लस जो हमने इंश्योरेंस, डिलीवरी, ये सारे खर्चे जब तक वो एसेट स्टार्ट हुआ है उससे पहले का खर्चा। आगे revenue cost should be written off as incurred. Revenue cost मतलब हमारी नॉर्मल कॉस्ट जो एसेट के स्टार्ट होने से रिलेटेड नहीं है, जैसे ये repairs. Repairs are revenue cost. Revenue cost मतलब ये मेरी प्रॉफिट एंड लॉस में जाती है, एसेट की कॉस्ट में ऐड नहीं होती। रीज़न क्योंकि इस वैल्यू से एसेट का कोई भी फ़ायदा नहीं हो रहा, एसेट की वैल्यू डाउन हो गई थी, रिपेयर चाहिए थी, वो मैंने रिपेयर करा के नॉर्मल पोजीशन में मैं उसको ले आया हूँ। और डिटेल में इसको हम आगे पढ़ेंगे, अभी ये आएगा अभी पॉइंट, तो इसको भी ज़्यादा हमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तुम सब बहुत स्मार्ट हो, जैसे मैंने बताया था, तुम्हें ये चीज़ पता होगी कि सर ये हमने पढ़ा हुआ है कि अगर किसी खर्चे से एसेट की वैल्यू इंक्रीज़ होती है, एफिशिएंसी, तो वो हमारी एसेट की कॉस्ट में ऐड होती है। अगर एफिशिएंसी इंक्रीज़ नहीं होती, मेंटेन होती है, तो वो एसेट की कॉस्ट में ऐड नहीं होती। सबने पढ़ा हुआ है, बट आगे भी पढ़ेंगे। This is a new topic जो हमने एफ थ्री में नहीं पढ़ा था। ये कौन सी कॉस्ट है? This is called dismantling cost. अब ये जो कॉस्ट है, this is a bit included with, या this is bit, uh, linked with your F two. इसमें थोड़ा सा एफ टू हम यूज़ करेंगे। ये कॉस्ट क्या कहती है, डिसमेंटलिंग कॉस्ट? लॉजिक देखना, मैं ये चीज़ नहीं बता रहा, लॉजिक बता रहा हूँ। लॉजिक इज, जैसे फॉर एग्जाम्पल तुमने एक प्लांट एंड मशीनरी बनवाई, काफ़ी बड़ा प्लांट, मतलब ये काफ़ी बड़ा एरिया है, इसमें इतनी बड़ी तुम्हारी प्लांट एंड मशीनरी आई है, इट्स अ बिग मशीन, काफ़ी बड़ी मशीन है, ठीक है। मतलब ये ड्राइंग मेरी, चलो अच्छी सी ड्राइंग बनाता हूँ, जैसे एक ये है, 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 ये यहाँ से लिंक है, फिर ये यहाँ से लिंक है, फिर ये यहाँ से लिंक है, इसका यहाँ से लिंक है, यहाँ से लिंक है, फिर इसमें से प्रोडक्ट निकलता है, something like that. So this is like a big machine. अब ये मशीन को स्टार्ट करने से पहले का सारा खर्चा जो मैंने ऊपर बताया था वो तो कॉस्ट में ऐड होगा होगा, प्लस तुम्हें पता है कि जब भी जब भी लाइफ में तुम ये मशीन बंद करोगे, इसको बेचोगे, तो तुम्हें इसको डिसमेंटल कराना पड़ेगा, मतलब एक बंदे को बुला के सारे पार्ट्स अलग करवाने पड़ेंगे, सब कुछ करवाना पड़ेगा। That is not scrap value guys, scrap value is different. Scrap value क्या होती है कि जो बाद में जब एसेट की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, दैट मीन्स ये काम नहीं कर रहा, उस टाइम जब हम इसको कबाड़ में बेचेंगे, देन जो हमें वैल्यू आएगी, अमाउंट रिफंड होगा, that is called scrap value. Dismantling cost होती है, मैंने एक बंदा बुलाया कि तुम आओ और ये सारी मशीन अलग अलग कर दो ताकि मैं इस मशीन को बेच सकूं। अब ऐसे पूरा पूरा एक मान लो काफ़ी बड़ा एरिया है, उस पूरे एरिया को थोड़ी उठा के लेके जा सकता है, तो सारे पार्ट्स अलग अलग करने पड़ेंगे और उसका भी काफ़ी मोटा खर्चा है क्योंकि इसमें काफ़ी इंस्टॉलेशंस ऐसी थी जो कि फिक्स थी। फिक्स मतलब वो इतनी आसानी से टूट नहीं सकती, नट्स नूट्स वगैरह नहीं थे। तो इस बंदे ने बोला कि ठीक है, मैं अभी बता रहा हूँ कि जब भी ये मशीन ख़राब होगी और जब भी तुम इसको बेचना चाहोगे, तुम्हारा इंडियन करेंसी में लेट से वन लाख रुपीज़ का एक्सपेंस आएगा। तो लेट से हमें पता है प्लांट एंड मशीनरी की यूज़फुल लाइफ जो है that is for ten years. दस साल बाद इस मशीन की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, कोई स्क्रैप वैल्यू नहीं है एग्जाम्पल। तो हमें इसको बुलाना पड़ेगा डिसमेंटल करने के लिए। तो दस साल बाद एक लाख रुपए का हमारा गारंटीड एक और खर्चा होगा, जो कि हमने एसेट को लेने से पहले करा था। इनडायरेक्टली खर्चा हो ही गया ना एसेट को लेते टाइम, क्योंकि ये तो बाद में करना ही करना है, उसके बिना तो ये एरिया ही खराब हो जाएगा। तो this expense will be included in the cost. जो भी डिसमेंटलिंग का खर्चा एसेट को बाद में निकालने का जो भी खर्चा होगा dismantling cost, it will also be included in the current cost. लेकिन अब डिफरेंस क्या है, दस साल बाद इस बंदे ने बोला आपको एक लाख देने पड़ेंगे। हम जो कॉस्ट लिखेंगे वो तो करंट ईयर की लिखेंगे, हम जो कॉस्ट लिख रहे हैं वो तो करंट ईयर की लिख रहे हैं। अब करंट ईयर की कॉस्ट में लेट से इस प्लांट को बनाने का मेरा खर्चा आया था दो करोड़, एक आधा जीरो कम ज़्यादा हो सकता है, अरे बिल्कुल सही बात है, टू करोड़ का मेरा प्लांट को बनाने का खर्चा आया था और अब इसको डिसमेंटल कराऊंगा तो मेरे को एक लाख और देना पड़ेगा। लेकिन टू करोड़ मैंने पे किए हैं आज, आज, आज एक लाख मैं पे करूंगा बीस साल बाद।
बीस साल बाद मेरे को एक लाख पे करने हैं। तो मैं ये देखूंगा कि वो जो एक लाख बीस साल बाद होंगे उस एक लाख की करंट वैल्यू क्या है, क्योंकि आज मुझे अपनी बुक्स में डालनी है वो कॉस्ट, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा ये खर्चा होना ही होना है। हमने अकाउंट्स में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, प्रूडेंस का कॉन्सेप्ट। उस कॉन्सेप्ट का मतलब क्या होता है? Never anticipate any losses, oh sorry, never anticipate any profit but always anticipate your losses. तो हमें पता है कि हमारा एक लाख का खर्चा होने वाला है, उस एक्सपेंस को आज की डेट में हम बुक्स में ऐड करेंगे। अब उस आज की डेट के लिए उसकी आज की कॉस्ट निकालनी पड़ेगी। तो हमने एक एनुटी टेबल पढ़ी थी, एनुटी का चैप्टर पढ़ा था, उसमें हमें पता था कि अगर हमें आज की वैल्यू निकालनी है तो हमें चाहिए उसकी future cost, future cost into one upon one plus rate whole N, N मतलब नंबर ऑफ ईयर्स जो भी उसकी यूजफुल लाइफ है। इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी आज की उसकी कॉस्ट पता चल जाएगी वन लाख की, और जो वो वैल्यू आएगी उस वैल्यू को हम कॉस्ट में इंक्लूड कर देंगे। ठीक है गाइस, कॉन्सेप्ट समझ आया डिसमेंटलिंग कॉस्ट का? ठीक है, you may need to use the interest rate given and apply the discounting fraction where R is the interest rate and N is the number of years to the settlement, यानी एक तरह से तुम्हारा यूजफुल लाइफ। ठीक है, अभी क्वेश्चन से तुम्हें समझ आएगा और डिटेल में। Let's start a question. If an oil rig was built in sea, the cost to be capitalized is likely to include cost of construction of asset and present value of the cost of dismantling it, जैसा कि मैंने बताया है। If the asset cost ten million dollars to construct and would cost four million dollars to remove in twenty years, यानी after twenty years, ये हमें बोला गया है कि एसेट की हमारी जो करंट कॉस्ट है that is ten million for purchase, और after twenty years, after twenty years हमें फोर मिलियन डॉलर का एक और खर्चा करना पड़ेगा फॉर डिसमेंटलिंग इट। अब ये जो खर्चा है that is after twenty years, बीस साल बाद फोर मिलियन डॉलर्स का है। तो इस चार लाख चार मिलियन डॉलर की आज की वैल्यू क्या होगी? अच्छा गाइस, माइंड में सोचना, सबने एफ टू पढ़ा हुआ है, आज की वैल्यू इस चार मिलियन डॉलर की कम होगी कि ज़्यादा होगी? Let's see how quick you are. आज की वैल्यू इस चार मिलियन डॉलर की कम होगी या ज़्यादा होगी? फटाफट से सोचो। थ्री टू वन, इसकी वैल्यू आज की डेट में कम होगी। कैसे? आज का सौ रुपये, आज के सौ रुपये, आज से दस साल बाद इसकी सौ रुपये की वैल्यू एक हज़ार हो जाएगी, वैल्यू बढ़ जाएगी।
जैसे हम बोलते हैं ना, आज के सौ रुपये जो हमारे हैं इस पे इंटरेस्ट रेट ऐड होता रहेगा, ऐड होता रहेगा, ऐड होता रहेगा, ऐड होता रहेगा, तो इस सौ की वैल्यू बाद में दस हज़ार, एक हज़ार हो जाएगी, जस्ट एन एग्जाम्पल। तो बाद में अगर मुझे एक हज़ार चाहिए तो आज मुझे बैंक में सौ रुपये जमा कराने पड़ेंगे। वही कॉन्सेप्ट यहाँ लगा है। बीस साल बाद मुझे चार मिलियन का खर्चा करना है, दैट मीन्स आज की उसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी और वो आएगी कम। तो हमने क्या किया, हमने चार मिलियन डॉलर का फाइव परसेंट हमें इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है, इंटरेस्ट रेट इज़ फाइव परसेंट। हमने one upon one point zero five ये वाला फॉर्मूला लगाया और इससे हमारी आज की वैल्यू आ गई one million five something, five thousand seven, five hundred thousand seven, five five eight, जो भी वैल्यू आई, मतलब in India we call it fifteen lakh seven thousand five hundred and fifty eight. ये हमारी आज की कॉस्ट आ गई। तो मैं जब आज की बुक्स बनाऊंगा तो कॉस्ट में क्या इंक्लूड करूंगा, टेन मिलियन डॉलर्स जो मेरा परचेज का खर्चा था, प्लस बीस साल बाद जो करना है उसकी current cost which is this value. ठीक है, अब इसका क्या होगा, ये हमारी कॉस्ट आ गई, इसको हम डिवाइड बाय ट्वेंटी कर देंगे तो हमारी डेप्रीसिएशन ईच ईयर आ जाएगी, है ना, ये सबको पता है। अच्छा गाइस, दोबारा एक चीज़ बोल रहा हूँ, जिन बच्चों को ये नहीं समझ आया मैंने क्यों डिवाइड बाय ट्वेंटी करा है, ये प्रॉब्लम है, दैट मीन्स उनको डेप्रीसिएशन चैप्टर देखना पड़ेगा, उनको वो videos देखनी पड़ेंगी एफ थ्री वाली, क्योंकि डेप्रीसिएशन का फॉर्मूला होता है cost minus scrap value divide by useful life. हमें स्क्रैप वैल्यू यहाँ नहीं दी हुई, तो cost divide by useful life, तो it will be depreciation each year. तो this would be depreciated over twenty years, so that this, इन्होंने तो चलो ये अलग निकाला हुआ है, तो बीस साल की डेप्रिसिएशन निकाल दी, तो डिवाइड बाय वन बाय ट्वेंटी किया, तो this is depreciation per year. बस ये चीज़ इन्होंने यहाँ लिखी हुई है, ठीक है। Each year the liability would be increased by a interest rate of five percent. Balance sheet में जो हमारी लायबिलिटी होगी, अब नॉर्मली तो हमें सब करेंगे, लायबिलिटी हम फाइव परसेंट से हर साल इंक्रीज करते रहेंगे, मतलब जो भी हमने एक्सपेंस किया था, देखो ध्यान से, one five zero seven five five eight, ये जो आज की वैल्यू है, एक तरह से मैं ये मान लूँगा कि मैंने बैंक में जमा करा दिए पैसे, अभी कैलकुलेशन में नहीं है इंक्लूडेड ये गाइस, वो चीज़ पार्ट नहीं है, घबराना मत। वैसे बता रहा हूँ, हमने दस मिलियन डॉलर का तो खर्चा किया था, ये तो खर्चा हमने अभी करा ही नहीं हमने, लेकिन क्या किया, जब आज की वैल्यू निकाली तो वो इतनी आ रही है। ये पैसे भी हमने एक तरह से बैंक में जमा करा दिए, क्योंकि हमें पता है ये पैसे बाद में बीस साल बाद हमें देने पड़ेंगे। हमने ये पैसा उठा के बैंक में जमा करा दिया जिस पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट है, ताकि ये पैसा आज से बीस साल बाद चार लाख बन जाए और हम डिसमेंटलिंग कॉस्ट यहाँ से पे कर दें। तो इस पे हर साल इंटरेस्ट मिलेगा, तो वही बस इस वैल्यू को इस पे नेक्स्ट ईयर इंटरेस्ट लगा दिया, तो दैट मीन्स साल के एंड में इसका फाइव परसेंट वैल्यू आएगी ये, तो ये भी हमारी इंटरेस्ट में ऐड हो जाएगा, बेसिकली वैल्यू में ऐड हो जाएगी।
तो इसका अभी तुम्हें ज़्यादा सोचना नहीं है, बस ये कॉन्सेप्ट याद रखना है कि एक तो ये आज की वैल्यू निकालना और वो वैल्यू जब तुम बैंक में जमा कराओगे तुम्हें हर साल उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इंटरेस्ट आता रहेगा, सॉरी, ठीक है। This increase is to be taken in finance cost of statement of profit and loss account. अब देखो तुम्हें इसमें क्या करना है, एक सिंपल सा लॉजिक, जैसे let's say I take it 1.507 million, ठीक है, 1.507 मिलियन, या चलो पूरी वैल्यू लिख देता हूँ और इस पर 75378। तो पहली बात तो ये मेरी डेप्रिसिएशन ईच ईयर होगी, तो डेप्रिसिएशन का इफेक्ट क्या होता है, दो इफेक्ट सबको पता है, एक तो हमारा एक्सपेंस में जाता है और एक accumulated depreciation में हम इसको ऐड कर देते हैं। ये जो 75,000 इस वैल्यू पे इंटरेस्ट आएगा, इस इंटरेस्ट का भी क्या होगा, एक तो हमें इसको statement of profit and loss में जाना पड़ेगा इंटरेस्ट को, दैट मीन्स ये भी हमारा एक्सपेंस बन जाएगा, और सेम हमें इसको accumulated depreciation में भी ऐड करना पड़ेगा। इंटरेस्ट की वैल्यू भी एक्सपेंस और accumulated depreciation में ऐड हो जाएगी, ठीक है। याद रखना ये जो इंटरेस्ट है ये भी हमारा एक्सपेंस बन जाएगा, that means this increase is taken to finance cost, that means expense में आ जाएगा, प्लस ये हमारी लाइबिलिटी भी बन जाएगी, दैट मीन्स जो भी हमारी ये लाइबिलिटी में डेप्रिसिएशन लगी थी इसमें हम इस इंटरेस्ट को भी ऐड कर देंगे। Each year liability would be increased by interest of 5%, तो लाइबिलिटी भी बढ़ जाएगी और एक्सपेंस में भी हम इसको ऐड कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये टेस्ट अंडरस्टैंडिंग 1, घबराना मत, इस अंडरस्टैंडिंग में आई बिलीव वो वाला पार्ट नहीं है जो हमने अभी पढ़ा था। तो लेट्स स्टार्ट दिस. इसमें वो पूछ रहे हैं, an entity started construction on a building for its own use on 1 April 2007-17 and incurred the following cost. ये सारे खर्चे आए हैं। Material cost were greater than anticipated. On investigation it was found that material cost of 10 million has been spoiled and therefore wasted, and a further 15 million was incurred on materials as a result of faulty design work. ठीक है। As a result of these problems, work on these buildings ceased for a fortnight during October 2007, and it is estimated that approximately 9 million of the labor costs relate to this period. The building was completed on 1st July 2008 and occupied on 1st September 2018. अब वो ये कह रहे हैं कि टोटल बिल्डिंग को बनाने में हमारा ये खर्चा आया है, ठीक है, और इस खर्चे में कुछ इन चीज़ों के बारे में हमें बताया हुआ है।
ठीक है। अब पॉइंट इज, ये तो हमें इन्होंने बताया कि टोटल बिल्डिंग में हमारे ये खर्चा आया, stamp duty, legal fees, site preparation and clearance, total material कितना लगा, टोटल लेबर पीरियड की कितनी है, आर्किटेक्चर्स फीस कितनी है और जनरल ओवरहेड्स कितने हैं। तो देखा जाए अगर ये चीज़ ना गिवन हो तो हम तो टोटल इसी को अपनी कॉस्ट मानेंगे कि एसेट को स्टार्ट करने से, बिल्डिंग को पूरा खड़ा करके यूज़ करने से पहले का ये सारा खर्चा है। लेकिन हमें यहाँ पे बोला हुआ है material cost were greater than anticipated. On investigation it was found that material costing 10 millions has been spoiled and therefore a further of 15 million was incurred on material as a result of faulty design work. मतलब जो ये मटेरियल का खर्चा है इसमें से अगर मैं 15 मिलियन में से तीन ज़ीरो हटा दूं, 15 मिलियन इसमें तीन ज़ीरो हटा दूं, दैट मीन्स 15,000। तो 15,000 प्लस 25 प्लस 10,000, ये जो मेरा खर्चा है मटेरियल कॉस्ट, ये इस बिल्डिंग को बनने में नहीं लगा। ये जो खर्चा हुआ है 15 और 10,000, हुआ क्या था, बिल्डिंग बनाते बनाते कुछ फॉल्टी कंस्ट्रक्शन हो गई, उस फॉल्टी कंस्ट्रक्शन पे खर्चा हो गया और वो फॉल्टी कंस्ट्रक्शन ख़त्म करनी पड़ी। अब अगर फॉल्टी कंस्ट्रक्शन पे ये खर्चा हो गया तो वो तो हमारे प्रोडक्ट के बनने से तो रिलेटेड ही नहीं है। अब तुम बोलोगे कि सर फिर इस खर्चे का क्या करें, इसको हम अपना एक्सपेंस दिखा सकते हैं। We can show it expense. I believe सबको ये कॉन्सेप्ट पता है डेप्रिसिएशन का, मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है कि डेप्रिसिएशन का कॉन्सेप्ट ही ये है कि हम या तो एक्सपेंस दिखाएंगे या एसेट में ऐड कर देंगे। तो ये जो खर्चा था जो ख़राब हो गया हमारा, तो खर्चा तो बिजनेस का हुआ ही है, इसको हम पूरा पूरा एक्सपेंस दिखाएंगे, लेकिन एसेट की कॉस्ट में इंक्लूड नहीं करेंगे क्योंकि एसेट से ये खर्चा रिलेटेड नहीं है। अब मैं बोल दूं मैंने एसेट के अंदर कुछ वैसी पार्टी पुटी करी थी, उसका काफ़ी खर्चा हो गया था, क्या वो एसेट से रिलेटेड है? नहीं है ना। ऐसे ही ये खर्चा जो था किसी ढांचे के लिए था, बट वो जब बना ही नहीं ढांचा, वो चीज़ बनी ही नहीं, तो इसमें ये खर्चा हम इंक्लूड नहीं करेंगे। तो 1 लाख माइनस 25,000, तो इसको I will take it 75,000 कि मटेरियल में मेरा खर्चा 75,000 का है, 25,000 is not included in this. Second, as a result of these problems the work on the building ceased for a fortnight during October. Fortnight मतलब 14 डेज के लिए ये काम बंद हो गया। And it is estimated that approximately nine million dollar cost laid for this period. अब जो ये हमने गलत चीज़ बना ली, उसमें मटेरियल का तो 25,000 का खर्चा आया था, लेबर भी हमारी उसमें लगी थी, वो तो बाद में फॉल्टी चीज़ निकल गई ना, बट लेबर तो लगी थी। तो 9 मिलियन यानी 9,000 की इसमें लेबर भी लगी थी। अगेन ये जो लेबर है You can show this labour as a expense, but ये जो लेबर का खर्चा है that will not be included in the cost, क्योंकि इस बिल्डिंग को बनाने का ये खर्चा नहीं है, ये तो कोई और ही बिल्डिंग बन गई थी या कोई और ही चीज़ बन गई थी जो यूज़ नहीं हुई। तो ये भी हम यहाँ से माइनस कर देंगे। तो one lakh fifty minus nine thousand is one lakh forty one thousand. तो ये हमारी लेबर की कॉस्ट आएगी। The building was completed on first July and occupied on first September. तो फर्स्ट कंप्लीट हमारी फर्स्ट जुलाई को होगी, फर्स्ट सितंबर को हमने ऑक्यूपाई किया। सो दैट मीन्स हमारी जो टोटल वैल्यू आएगी, मैं five lakh eighty three thousand में से एक और चीज़ गाइस, सॉरी, ये जो जनरल ओवरहेड्स हैं, अब जनरल ओवरहेड्स को हम बेसिकली कुछ भी मान सकते हैं, बट यहाँ पे जो जनरल ओवरहेड्स को इन्होंने माना हुआ है, इन्होंने ये माना हुआ है कि जनरल ओवरहेड्स बिल्डिंग को बनाने के बाद का खर्चा है, कि जनरल खर्चे हैं कि बिल्डिंग को बनने के बाद हमने जैसे थोड़ी बहुत रिपेयर कराई, जैसा मैंने ऊपर कार का एग्जाम्पल दिया था। So those are general overheads. Overheads मतलब चीज़ को बनने के बाद के खर्चे, ये जनरल ओवरहेड्स, बिल्डिंग की मेंटेनेंस एंड ऑल। तो ये भी बिल्डिंग को बनने से रिलेटेड नहीं है, तो ये कॉस्ट भी हमारी इंक्लूड नहीं होगी। तो याद रखना, यहाँ से कॉन्सेप्ट क्या पता चला है, एसेट की कॉस्ट के अंदर जनरल ओवरहेड्स इंक्लूड नहीं होते, क्योंकि ये ओवरहेड्स कॉस्ट चीज़ के बनने के बाद के होते हैं। तो मैं five lakh eighty three thousand में से माइनस कर देता हूँ twenty five thousand minus nine thousand minus thirty thousand. तो दैट मीन्स एक्चुअल जो मेरी कॉस्ट आएगी it will be five lakh nineteen thousand. ये होगी मेरी एसेट की कॉस्ट जो हम लिखेंगे बुक्स में, और इस कॉस्ट पे हम हर साल डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे। ठीक है गाइस, ये कॉन्सेप्ट सबको समझ आया? नहीं समझ आया तो एक दो बार videos देख लेना, आसान से समझ आ जाएगा। बस याद रखना, जो खर्चा एसेट से रिलेटेड नहीं है डायरेक्टली उसको हम एसेट में इंक्लूड नहीं करते। नेक्स्ट पार्ट आता है गाइस हमारा सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर। अब ये वो एक्सपेंस है जिसकी मैं तुमसे बात कर रहा था कि एक तो हमारी हमारी दो टाइप के एक्सपेंसेस होते हैं। एक तो होते हैं, I just write it down, एक होते हैं हमारे एसेट को स्टार्ट करने के खर्चे, और एक होते हैं जब हमारा एसेट स्टार्ट हो जाता है, एसेट बन जाता है, उसके बनने के बाद उसकी एफिशिएंसी इम्प्रूव करने के खर्चे। सो बेसिकली अगर मैं कॉस्ट की बात करूँ तो एसेट की कॉस्ट में दो खर्चे ऐड होते हैं। एक तो होता है एसेट को स्टार्ट करने वाले सारे खर्चे, और एक एसेट की एफिशिएंसी इंप्रूव करने वाले। अब एफिशिएंसी इंप्रूव करने वाले कौन से होते हैं? ऑलरेडी कवर्ड है एफ थ्री में, बट स्टिल जल्दी से बता देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये बिल्डिंग बनाई, ठीक है, ये टू फ्लोर्स की बिल्डिंग है। उसके बाद मैंने इस बिल्डिंग में खर्चा किया जिसमें मैंने यहाँ पे एक छोटा सा रूम बना दिया। ये जो रूम मैंने बनाया है उससे इस बिल्डिंग की एफिशिएंसी ओवरऑल वैल्यू इंक्रीज हुई है ऑफ कोर्स, क्योंकि अगर ये बिल्डिंग पहले सस्ती बिकती थी तो अब इससे थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा और इससे वैल्यू भी बढ़ी है और एफिशिएंसी भी बढ़ी है कि हाँ चलो बिल्डिंग में एक और फ्लोर बन चुका है, एक रूम तो बन चुका है। तो इस पे जो मेरा एक्सपेंस हुआ है, ये जो मेरा एक्सपेंस था ये तो स्टार्टिंग में खर्चा हुआ था बनाने का, और ये जो मेरा एक्सपेंस हुआ है इस चीज़ को बनाने का, इससे मेरी एफिशिएंसी इंप्रूव हुई है, तो इसलिए मैं इस कॉस्ट को भी इंक्लूड करूँगा। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे कुछ रिपेयर्स हुई थी, ये पार्ट टूट गया था तो इसका मैंने खर्चा कराया, यहाँ से कुछ टूट गया था पेंट पूंट कराया, उस पर जो मैंने एक्सपेंस किया था उस एक्सपेंस को मैं इंक्लूड नहीं करूँगा, क्योंकि वो पेंट कराने से एफिशिएंसी या ये इम्प्रूव नहीं हुई है। तुम ये भी तो सोच सकते हो सर पेंट कराने से भी तो एसेट की वैल्यू बढ़ जाती है। वैल्यू बढ़ती नहीं है, एसेट की वैल्यू पेंट ख़राब होने से गिर जाती है। फिर जब हम पेंट कराते हैं या कुछ रिपेयर्स कराते हैं उससे वैल्यू पुरानी वाली मेंटेन हो जाती है, बट वैल्यू बढ़ती नहीं है। ठीक है, सो ये हमारे दो टाइप के एक्सपेंसेस होते हैं। तो अगर हमारी एफिशिएंसी इंप्रूव होगी वो खर्चा इंक्लूड होगा, दूसरा नहीं होगा। वही सेम चीज़ यहाँ लिखी हुई है। तो सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर एसेट बनने के बाद जो खर्चा हुआ है, the subsequent expenditure on property plant and equipment should only be capitalise. Capitalise मतलब एसेट की वैल्यू भी include if it enhances the economic benefits provided by the assets. This could be extending the assets life <coughs> and expansion or increasing the productivity of the asset. It relates to an overhaul or require major inspection of asset. The cost associated with this should be capitalized and depreciated over the time until next overhaul or safety inspection. ये याद रखना गाइस, इसका मतलब क्या है, सोचो कोई प्लांट मेरा लगा था, उस प्लांट पे मुझे मेजर इंस्पेक्शन हर पाँच साल बाद इंस्पेक्शन करानी होती है। तो मैंने इंस्पेक्शन पे लेट से वन लाख खर्चा किया है। प्लांट जो है, याद रखना, प्लांट जो है that is a different thing. Plant की जो मेरी कॉस्ट है उस पर मैं डेप्रिसिएशन चार्ज कर ही रहा हूँ, बट जो मैंने ये ओवरहॉल या इंस्पेक्शन पे खर्चा किया है, और सोचो मुझे तीन साल बाद दोबारा इंस्पेक्शन करानी है या चार साल बाद दोबारा इंस्पेक्शन करानी है, तो ये जो मैंने खर्चा किया है this will also be capitalise. मैं इसमें कॉस्ट में ऐड कर दूंगा या अलग से लिख दूंगा, that means I will write inspection charges, और इसको भी मैं डिवाइड बाय फोर करके हर साल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में डेप्रिशिएट करता रहूँगा, क्योंकि ये ओवरहॉल और मेजर इंस्पेक्शन जो है ये भी कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होती है। आगे, it is replacing a component of a complex asset. The replaced component should be derecognized and a complex asset in the asset made up the number of the components.
Which depreciate at different rate, example aircraft would compromise body, engine and interiors. अब जैसे हमारा एक एयरक्राफ्ट है, एयरक्राफ्ट में जो हमारा प्लेन होता है, ये क्या बन गया, अरे एक सेकेंड है, सॉरी मेरी ड्राइंग थोड़ी इतनी अच्छी खास नहीं है। हाँ आपसे ही बन रही है। अरे वाह वाह वाह, क्या ड्राइंग बनी है। चलो जो भी बनी है गाइस, जैसी भी है, इतना ही इतना ही आती है मेरे को। तो ये जो हमारा एसेट है, इस एसेट में यहाँ पे मोटर्स लगी होती हैं, मोटर्स की लाइफ अलग होती है। ये जो इस पे लगा हुआ है लोहा वगैरह ये सब, इसकी लाइफ अलग है, स्टील की लाइफ अलग है, इसके अंदर जो मटेरियल है फर्नीचर, उसकी लाइफ अलग है। तो हो सकता है इस एसेट में तीन अलग अलग पार्ट्स हों जिसको अलग अलग डेप्रिशिएट कर रहे हो। तो सोचो हमने मोटर्स ये रिप्लेस करा दी, तो पुरानी मोटर्स को मैं सेल आउट कर दूंगा, नई मोटर्स यहाँ पे डाल के उसको मैं डेप्रिशिएट करना स्टार्ट कर दूंगा। तो इट्स वेरी सिंपल, अगर मैंने कोई मेजर पार्ट चेंज करा है तो जो पार्ट बेच ख़त्म किया है उसको एसेट में से निकाल दूंगा और जो नया पार्ट लिया है उसको एसेट में इंक्लूड कर दूंगा। जैसे हम प्लेन के अंदर नया पार्ट फिट करते हैं पुराना निकाल के, कॉस्टिंग के अंदर भी हम पुराना पार्ट निकाल के नया पार्ट इंक्लूड करके इस पे डेप्रिसिएशन चार्ज कर लेंगे, और वो जो नया पार्ट है उसकी यूजफुल लाइफ के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये है सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर ऑन प्रॉपर्टी। जल्दी जल्दी से एफिशिएंसी इंक्रीज होती है। ओवरऑल या मेजर इंस्पेक्शन, तो इंस्पेक्शन को भी हम एसेट में इंक्लूड कर लेंगे, कैपिटलाइज करेंगे, और उस पर जितनी भी उसकी लाइफ है, जो भी नेक्स्ट इंस्पेक्शन डेट है इंस्पेक्शन, तब तक डेप्रिशिएट करते रहेंगे। और अगर हमने कोई पार्ट रिप्लेस किया उसको निकाल के दूसरा पार्ट जो डलेगा उस पार्ट पे हम डेप्रिसिएशन क्लेम कर लेंगे। All other subsequent expenditure should be recognized in the statement of profit and loss. मतलब और कोई भी खर्चा अगर हमने एसेट पे करा है उन तीनों के अलावा सब्सिक्वेंट, मतलब एसेट को बनने के बाद, वो सारा का सारा खर्चा हम नॉर्मल प्रॉफिट एंड लॉस में डालेंगे, because it merely maintains the economic benefits of originally expected. Example, cost of general repair should be written off immediately, जैसा मैंने तुम्हें बताया था पेंट वाला खर्चा। ठीक है, सॉरी गाइस, बीच में एक्चुअली मेरी आवाज़ में शायद तुम्हें थोड़ा सा प्रेशर लग रहा होगा, but the point is actually मेरी बैक में काफ़ी पेन है, तो मैं हल्का सा भी मूव करता हूँ तो वो पेन एग्जैजरेट होता है और थोड़ा सा आवाज़ मेरी तेज़ हो जाती है, तो प्लीज़ मैनेज कर लेना ये चीज़ गाइस। अब इलस्ट्रेशन नंबर टू पढ़ते हैं एक बार, देन इसको सॉल्व करते हैं। A piece of machinery has a annual service cost of ten thousand. एक पीस ऑफ मशीन है, उसकी हर साल की टेन थाउजेंड सर्विस कॉस्ट है। अब हर साल वो सर्विस कराते हैं, इस सर्विस से हमारे एसेट की एफिशिएंसी इंक्रीज नहीं होती, मेंटेन होती है कि पूरा साल एसेट चलेगा, थोड़ी सी उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, ये रिपेयर करा के वैल्यू मेंटेन हो जाएगी। तो ये हमारा हो जाएगा Revenue expenditure, that means profit and loss में जाएगा। During the most recent service it was decided to replace part of engineering, meaning that it would work faster and produce more units of product per hour. The cost of replacement part is 20,000. मतलब ड्यूरिंग मोस्ट रिसेंट सर्विस क्या हुआ, उन्होंने एक नया पार्ट डाला, उन्होंने बोला इस पार्ट को डालने से एसेट पहले से भी तेज़ चलेगा और पहले से ज़्यादा प्रोडक्ट्स बनाएगा। आपने जब लिया था ये एक दिन में हज़ार प्रोडक्ट्स बनाता था, अब ये 1200 प्रोडक्ट बनाएगा। दैट मीन्स इसकी एफिशिएंसी इंक्रीज़ हो रही है, और अगर एफिशिएंसी इंक्रीज़ हो रही है तो मैं इस खर्चे को कैपिटलाइज करूँगा, दैट मीन्स कॉस्ट में ऐड करूँगा। तो 10,000 service cost is revenue expenditure, written off to profit and loss account. 20,000 replacement part enhances future economic benefits and is so capital expenditure and increases cost of non-current asset in the statement of financial position. That means financial position यानी बैलेंस शीट में एसेट की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। तो एसेट की कॉस्ट का कॉन्सेप्ट आई बिलीव तुम सबको समझ आ चुका होगा कि एसेट की कॉस्ट में क्या क्या इंक्लूड होता है, क्या एक्सक्लूड होता है। ठीक है, इसके बाद आता है हमारा डेप्रीसिएशन। अब डेप्रीसिएशन का है इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 पैरा 6, लिख लेना कॉपी में, इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Depreciation is the systematic allocation of depreciable amount of an asset over its useful life, or depreciation amount, depreciable amount is the cost of an asset or other amount substituted for cost less its residual value. तो बेसिकली डेप्रीसिएशन की जो डेफिनेशन है ये हमने इसमें डेप्रिसिएबल अमाउंट और डेप्रिसिएबल अमाउंट क्या होता है प्रैक्टिकली बताता हूँ। एसेट तुमने लिया 1 लाख का, इसकी यूजफुल लाइफ है 5 इयर्स, और या 1,20,000 का तुमने एसेट लिया, यूजफुल लाइफ है 5 इयर्स, और 5 साल बाद इसकी जो स्क्रैप वैल्यू है वो है 20,000। तो पहली बात 1,20,000 में से जब मैं स्क्रैप वैल्यू माइनस कर दूंगा, ये आ जाएगी मेरी 1 lakh would be the depreciable amount, कि किस अमाउंट पे मुझे डेप्रिसिएशन क्लेम करना है। ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं एफ थ्री में, एंड आई बिलीव तुमने वीडियो देख ली होगी। ठीक है, तो ये वैल्यू पे हम डेप्रिसिएशन क्लेम करेंगे, तो this is called depreciable amount. और 1 lakh divide by useful life 5 years, तो 20,000 जो मेरी आ रही है दैट इज कॉल्ड डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन ये होगी और this 1 lakh is depreciable amount. ठीक है, थोड़ा सा थ्योरी पढ़ते हैं, उसके बाद फिर इसके जो आ, बाकी के क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी तुमने कवर कर रखे होंगे एफ थ्री में, मैं जल्दी जल्दी उस चीज़ को करा दूंगा क्योंकि इसमें और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं नहीं हैं, थोड़ी बहुत हैं वो मैं करा दूंगा।
So depreciation must be charge from the date when asset is available for use, मतलब जिस दिन एसेट अवेलेबल फॉर यूज हुआ है, नॉट फ्रॉम यूज डेट। मतलब बिल्डिंग अगर हमारी कंप्लीट हो गई थी फर्स्ट अप्रैल को, हमने यूज़ करना शुरू किया है फर्स्ट जून से, तो डेप्रीसिएशन फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगी, मतलब जिस डेट को एसेट अवेलेबल फॉर यूज़ है। ऐसा नहीं है कि हमने छः महीने यूज़ ही नहीं किया तो डेप्रीसिएशन चार्ज ही नहीं होगी। क्यों? तुमने अगर आज मोबाइल परचेज कर लिया, सील पैक्ड है, तुमने सील खोल के मोबाइल निकाल दिया बट चलाया नहीं छः महीने या साल नहीं चलाया। लेट्स से तुमने एक लाख का मोबाइल लिया, एक साल नहीं चलाया, तो क्या एक साल बाद तुम उसको एक लाख का बेच दोगे? नहीं बेच सकते, वैल्यू गिर जाएगी ना। दैट इज़ डेप्रिसिएशन। तो जिस दिन अवेलेबल फॉर यूज़ होता है उस डेट से हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। This may be earlier than the date it is actually brought to use, जो मैंने बताया था अभी। The depreciation method should reflect as fairly as possible in pattern which the assets economic benefit are consumed for entity. Methods हमारे होते हैं straight line method, reducing balance method, अब एक नया आया है मशीन आवर मेथड, ये मैं बताऊंगा क्या होता है। अब next part is change from one method to another. जैसे हमने पढ़ा था ना उसमें कि अगर स्ट्रेट लाइन मेथड से मैं रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड में आता हूँ तो क्या इफेक्ट आएगा उस चीज़ का, तो उससे क्या चेंज आएगा, है ना। तो क्या ये अलाउड है? पहली बात, change from one method, one method of providing depreciation to another is permissible only on the grounds that new method will give a fairer presentation of the results and of the financial position. अगर जो नया मेथड हम चार्ज कर रहे हैं, हमें पता है कि उस मेथड से वो और ज़्यादा फेयर है पहले वाले मेथड से, तभी उसको यूज़ करेंगे। Does not constitute a change of accounting policy, मतलब ऐसा नहीं है कि हम पॉलिसी चेंज कर रहे हैं डेप्रिसिएशन की, मतलब इट डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट कि हम पॉलिसी चेंज कर रहे हैं, पहले स्ट्रेट लाइन मेथड चार्ज करते थे, अब रिटन डाउन चार्ज कर रहे हैं, तब वो चीज़ परमिसिबल नहीं है। It is a change in accounting estimates. अगर एस्टिमेट में कुछ चेंज हुए, जैसे यूजफुल लाइफ चेंज होगी एसेट की, पहले हमारे एसेट की यूजफुल लाइफ थी टेन ईयर्स, हर साल यूजफुल लाइफ चेंज होती रहती है, कभी फाइव, कभी सिक्स, कभी फोर। लेट्स से बिल्डिंग्स, बिल्डिंग्स की not useful life value change होती रहती है, है ना। तो कई एसेट्स भी ऐसे होते हैं जिनकी यूजफुल लाइफ भी बढ़ती गिरती रहती है, ठीक है। जैसे हमारे फॉर एग्जांपल नेचुरल चीज़ें होती हैं, नेचुरल रिसोर्सेज जैसे पेट्रोल, ठीक है, जस्ट एन एग्जांपल गाइज, मैं जस्ट एन एग्जांपल बता रहा हूँ, तो उनकी वैल्यू कम ज़्यादा होती रहती है। तो ये मेथड हमारे हमने चेंज कर लिया कि यार ऐसा नहीं है कि पेट्रोल इतना ही चलेगा, हर साल चेंज होता है, तो हम स्ट्रेट लाइन मेथड की जगह रिटर्न डाउन वैल्यू चार्ज करना शुरू कर देंगे। तो अगर तो परमिसिबल तभी है कि नया मेथड फेयर है, अकाउंटिंग पॉलिसी की वजह से नहीं है, एस्टिमेट चेंज की वजह से है। The carrying amount should be written off over the remaining useful life and commencing period will be give. ये हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है तो मैं यहाँ नहीं करा रहा। इलस्ट्रेशन थ्री से देख लेते हैं।
An asset cost 1 lakh has an expected useful life of 10 years. The purchaser intend to use assets for 6 years, at which point the expected value of will be 40,000 at current price. What will be the depreciable amount? So 1 lakh minus 40,000, that is <coughs> एक सेकंड गाइस, एक सेकंड। सो गाइस, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा एक अ, अलग कॉन्सेप्ट है, ध्यान से देखो। एक एसेट को वो कह रहे हैं कि परचेज किया था फॉर 1 लाख और इसकी जो यूजफुल लाइफ थी दैट वाज 10 ईयर्स। अब हुआ क्या, परचेजर ने बोला कि मैं तो सिर्फ इसको 6 साल के लिए ही यूज़ करूँगा। उसने बोला कि I use it for only 6 years. तो पॉइंट इज, 6 साल बाद वो कह रहे हैं मैं एसेट एक तरह से बेच दूँगा, ठीक है। तो what is the depreciable amount? तो देखो 1 lakh divide by useful life 10, यहाँ पे मैं डिवाइड बाय 6 नहीं करूँगा, लाइफ जो एक्चुअल उसकी 10 साल ही है, तो 10 साल की उसकी लाइफ है, that means per year 10,000 depreciation होगी मेरी। इसने कहा कि मैं 6 साल यूज़ करूँगा, तो 1 लाख इंटू सिक्स, सॉरी 10,000 इंटू सिक्स, 60,000 मेरी होगी total depreciation. That means after 6 years इस एसेट की वैल्यू 1 लाख माइनस 60,000, 40,000 रह जाएगी, जो कि आई एम एक्सपेक्टिंग कि अगर 10 साल की लाइफ है, 6 साल बाद मैं इसको बेच दूँगा तो 6 साल बाद मुझे 40,000 दे देगा। तो हमारी बुक्स में हम इसको सिर्फ 6 साल के लिए ही डेप्रिशिएट करेंगे। तो 6 साल के लिए हम जो डेप्रिशिएट करेंगे वो करेंगे 10,000 हर साल। So depreciable amount will be 60,000। हम डेप्रिशिएबल अमाउंट 60,000 यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि एसेट हमें एक तरह से स्क्रैप वैल्यू ही होगी ना। ये कह रहा है कि मैं एसेट को 6 साल बाद बेच दूँगा और एसेट इसने परचेज किया था 1 लाख का, तो 6 साल बाद जब ये बेच देगा और हमें पता लगा है कि 6 साल बाद इसकी बुक वैल्यू 40,000 है, सो दैट मीन्स 40,000 तो हमें आ ही जाएँगे। तो इसका खर्चा कितना हुआ, 60,000। तो 60,000 divide by 6, that means 10,000 each year. तो यहाँ जो डेप्रिसिएबल अमाउंट होगा इट विल बी 60,000, जो एक्चुअली उसका लॉस हुआ है, क्योंकि 40 तो उसको बाद में रिकवर हो ही जाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है review of useful life and residual value. मतलब जब हम यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट को चेंज करते हैं और रेजिडुअल वैल्यूज को चेंज करते हैं, ये भी ऑलरेडी कवर्ड, तो फटाफट से useful life and residual value should be reviewed at the end of each reporting period and revised if expectations are significantly different from the previous estimates. The carrying amount of the asset at the date of revision, the carrying amount of the asset at the date of revision, जिस डेट को हमने रिवाइज करना है उस डेट का carrying amount less any residual value should be depreciated over revised useful life. ये भी आई थिंक सबको पता होगा, क्वेश्चन से करके देखते हैं। तो इलस्ट्रेशन नंबर 4, An asset was purchased for 1 lakh on 1st January 2015 and a straight line depreciation of 20,000 per annum is charged. That means उसकी 5 years की life है, no residual value. The annual review of asset life is undertaken and for this particular asset, the remaining useful life as at 1st January 2017 is 8 years. That means 1st January 2017 को पता चला इसकी लाइफ रहेगी 18 years, 8 years sorry. तो 1 लाख जब हमने परचेज की थी, 20,000 डेप्रिसिएशन पर ईयर, क्योंकि फाइव साल, फाइव ईयर्स की इसकी लाइफ थी, तो जनवरी 15 यानी पूरा 15 पूरा 16, तो 2 साल की डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस हो जाएगी, तो वैल्यू कितनी रहेगी हमारी 60,000। अब 60,000 जो हमारी वैल्यू रहेगी, दिस इज रिव्यूड कि अब इसकी लाइफ इतने के बाद बची है 8 ईयर्स। अब 60,000 divide by 8, that means 7500 depreciation each year. ठीक है गाइस, ये वैसे सबको आता ही होगा ऑलरेडी, बट स्टिल मैं बता रहा हूँ जस्ट एक क्विक रिवीजन के लिए कि जो भी हमारा कैरिंग अमाउंट आया है उस डेट से मैंने एक तरह से इसको नया एसेट मान के इस पर नई तरीके से डेप्रिसिएशन चार्ज कर ली। तो 2017 में जो डेप्रिसिएशन चार्ज होगी दैट विल बी 7500। इन्होंने क्या बताया हुआ है, दिस दिस दिस, ठीक है ठीक है, 7500। अब जैसा मैंने तुम्हें एक बात बताया था, मेजर इंस्पेक्शन और ओवरहॉल कॉस्ट, है ना, कि मेजर इंस्पेक्शन अगर किसी एसेट में हुई है तो उस केस में हम क्या करेंगे। अब यहाँ देखना ध्यान से गाइस, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एक बार इसको पढ़ा देता हूँ ताकि तुम्हें थ्योरी भी, इट्स न्यू पार्ट तो थ्योरी भी पता होनी चाहिए। Inspection and overhaul cost are generally expense as the incurred. Normally हम इसको एक्सपेंस का मतलब होता है कि इसको रेवेन्यू मानते हैं, दैट मीन्स इसको सीधा का सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में लेके जाते हैं। They are however capitalize as a non current asset to the extent that they satisfy the account Indian Indian international accounting standard 16 rules for separate components. ये हमने ऊपर पढ़ लिया था। Where this is in the case they are, sorry guys बीच में I got a call, so एक सेकेंड। सो बेसिकली जहाँ पे भी uh, कुछ uh, जो हमने पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग जब भी हमें ओवरऑल कॉस्ट को कैपिटलाइज करना होता है तो उसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे, where this is the case they are then depreciated over their useful life. अब इंस्पेक्शन कॉस्ट की यूजफुल लाइफ क्या होगी, उसकी यूजफुल लाइफ होती है नेक्स्ट इंस्पेक्शन या नेक्स्ट ओवरहॉल डेट तक की। ठीक है, इसका एग्जाम्पल जैसे मैं बताता हूँ, एग्जाम्पल है जैसे एक प्लांट है, मैंने टेन लाख रुपीस का परचेज किया था, इसकी यूज़फुल लाइफ थी फाइव ईयर्स, तो फाइव ईयर्स इसकी यूज़फुल लाइफ थी, दैट मीन्स हर साल इस पर टू लाख डेप्रिसिएशन लगेगी। अब इस प्लांट की लेट से इंस्पेक्शन कॉस्ट थी टू लाख, या टू लाख नहीं चलो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और ये इंस्पेक्शन हर दो साल बाद होगी, हर दो साल बाद इंस्पेक्शन होगी। तो मुझे इसको तो नॉर्मल डेप्रिशिएट करना ही करना है, इस वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को भी मैं डेप्रिशिएट करूँगा डिवाइड बाय टू। अब यहाँ यूजफुल लाइफ फाइव ईयर्स नहीं होगी, अगली जो <clears throat> इंस्पेक्शन है वो दो साल बाद होगी, दैट मीन्स डेप्रिसिएशन इस पर टू ईयर्स की लगेगी, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड डेप्रिसिएशन इस पर लग जाएगी और इस पर तो नॉर्मल टू लाख, तो इसको मुझे अलग से लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो अभी क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ से क्वेश्चन ध्यान से देखना। An entity purchased an aircraft that has an expected useful life of 20 years with no residual value. The aircraft requires substantial overhaul at the end of 5, 10, 15. हर पाँच साल बाद हमें उसकी ओवरहॉल करानी पड़ेगी। The aircraft cost 25 million and 5 million of this figure is estimated to be attributed to economic benefits that are restored by overhaul. कि ओवरहॉल के बाद हमारे इसकी जो वैल्यू है वो इंक्रीज हो जाएगी and the cost is 5 million. In the year 6 the cost of overhaul is estimated to be 6 million. Sixth year में हमें पता चला कि ओवरऑल की कॉस्ट है 6 मिलियन। अब सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि <clears throat> इसमें हम कैसे डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करें। अब ध्यान से देखो एक चीज़, देखो एयरक्राफ्ट की कॉस्ट तो है 25 मिलियन, तो ये तो अलग चीज़ है, this 25 million is a separate thing, इसको तो अलग से मैं चार्ज करूँगा। इस पर तो डेप्रिसिएशन जो मेरी 20 ईयर्स की है तो 25 मिलियन डिवाइड बाय 20, तो <clears throat> एक तरह से 1 मिलियन, 1.250 मिलियन डेप्रिसिएशन तो एयरक्राफ्ट पे लगेगी लगेगी, बट मैं उसकी बात नहीं कर रहा, हम बात कर रहे हैं इस इकोनॉमिक बेनिफिट की। तो पहले जो 5 मिलियन का खर्चा है, पहला जो 5 मिलियन का खर्चा है, <clears throat> अच्छा एक सेकंड गाइस, ये थोड़ा सा अलग है, रुको रुको रुको, मैंने गलत कैलकुलेट किया है। देखो एयरक्राफ्ट हमें पड़ा है 25 मिलियन का, जिसमें से 5 मिलियन है, जिसमें से 5 मिलियन जो है वो एक तरह से हमारा ओवरऑल का खर्चा है जो 6 साल बाद दोबारा चेंज हो जाएगा। तो बीस, ट्वेंटी फाइव मिलियन में से ट्वेंटी मिलियन है एयरक्राफ्ट की कॉस्ट जिसकी लाइफ है ट्वेंटी ईयर्स, और जो फाइव मिलियन हमारा है वो है ओवरऑल कॉस्ट जो पाँच साल बाद हमें चेंज कराना पड़ेगा। तो पहले साल हमारी डेप्रिसिएशन कितनी आएगी? First year will be twenty million divide by twenty, one million हमारी डेप्रिसिएशन लगेगी पर ईयर, और फाइव मिलियन डिवाइड बाय फाइव तो one million depreciation. That means first five years हमारी टोटल जो डेप्रिसिएशन लगेगी दैट विल बी टू मिलियन। कैसे? ट्वेंटी फाइव मिलियंस में से ट्वेंटी मिलियन का जो कॉस्ट है वो तो नॉर्मल बीस साल की है, जो फाइव मिलियंस की है that is a overall cost जो पाँच साल के लिए ही है, पाँच साल बाद ओवरऑल दोबारा करानी पड़ेगी। तो ये तो हमारी है डेप्रिसिएशन फर्स्ट फाइव ईयर्स की। अब आगे क्या लिखा हुआ है, in sixth year the cost of overhaul is estimated to be six million. अब सिक्स्थ ईयर में क्या होगा, पहले आई बिलीव सबको ये समझ आ चुका होगा, मैं इसको रब कर रहा हूँ, ऊपर लिख देता हूँ कि वन टू फाइव ईयर्स की डेप्रिसिएशन है टू मिलियन। आगे अब अगले छः सालों में सिक्स्थ ईयर के बाद क्या होगा, इस पे तो हाँ गाइस सॉरी मेरे को बीच में कॉल आ गया था। सो <clears throat> सिक्स ईयर के बाद देखो इस एयरक्राफ्ट पे तो ट्वेंटी मिलियन पे तो ये तो डेप्रिसिएशन लगती रहेगी पूरे बीस साल के लिए। अब जो मेरा ओवरऑल का एक्सपेंडिचर है वो मेरा अब हो गया है सिक्स मिलियन, और ये हर पाँच साल बेसिकली देखा जाए तो हर पाँच साल बाद होनी है। तो दैट मीन्स नेक्स्ट सिक्स ईयर्स के बाद सिक्स टू टेन ईयर्स हर साल वन मिलियन तो डेप्रिसिएशन मेरी एयरक्राफ्ट पे लगनी है जो नॉर्मल थी, प्लस सिक्स मिलियन इसकी लाइफ है फाइव ईयर्स, तो six divide by five, so that means one point two million मेरी depreciation six to ten years में हर साल लगेगी। That means two point two million depreciation next हर साल लगेगी। सो, मैंने बेसिकली क्या किया, एयरक्राफ्ट की कॉस्ट को अलग से लिखा और बाकी जो भी ओवरऑल का खर्चा, जित ओवरहॉल का जितने भी सालों का खर्चा हो रहा है उसको मैंने ईयरली बाइफर्केट करके लिखना शुरू कर दिया। दिस इज़ मेजर इंस्पेक्शन और ओवरऑल कॉस्ट। ठीक है, यही आई थिंक इन्होंने सॉल्यूशन कर रखा है। हाँ सेम वही चीज़ है गाइस, ठीक है, ये और ये। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो मैं इतनी बना रहा हूँ। ठीक है, एक चीज़ याद रखना गाइस, इसका जो नेक्स्ट पार्ट है मैं बता देता हूँ, revaluation of non current asset, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो वीडियो ज़रूर देख लो अगर नहीं देखी। अकाउंटिंग फॉर रीवैल्यूएशन ये भी हम कर चुके हैं। Recognising revaluation gains and losses ये मैं तुम्हें कराऊंगा अभी इसमें, मैं जस्ट तुम्हें एक बार दिखा रहा हूँ कि इसमें क्या क्या होना है अभी।
Depreciation of revaluation asset, ये चीज़ हमने कर चुकी है ऑलरेडी, ये चीज़ भी हम कर चुके हैं। डिस्पोजल, ये भी हम कर चुके हैं। ये चीज़ हमने करनी है, ठीक है। ये वाला पार्ट मैंने तुम्हें कराना है, ये अभी तक कवर हमने नहीं करा, ये सारे ग्रांट्स। तो देखा जाए तो चैप्टर ज़्यादा बड़ा नहीं बचा है, ठीक है। So point is what you have to do now is, तो जिन बच्चों को डेप्रिसिएशन चैप्टर आता है अच्छे से, दे शुड, जो अभी तक हमने करा है उसकी रिवीजन कर लो, और जिन बच्चों ने डेप्रिसिएशन ठीक से नहीं करा पहले एफ थ्री में या जिन्होंने एग्जम्पशन ली है, तो वो जो videos का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वो ज़रूर पढ़ लें, ताकि ये चीज़ उनको ज़्यादा डिटेल में आती हो, क्योंकि नेक्स्ट video में मैं इस चीज़ को ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करके नहीं कराऊंगा, क्योंकि एफ थ्री में ऑलरेडी करा हुआ ही है, जैसा कि मैंने ऊपर बताया था, ज़्यादा नहीं कराऊंगा मैं यहाँ पे। मैं बताऊंगा एक बार but not in detail, because I expect कि तुम्हें ये चीज़ पता होगी, ठीक है। सो गाइज ये video सिर्फ यहीं तक। सो गाइज जैसा कि मैंने एक video में कहा था, if anyone wants to contribute anything to my channel, it's most welcome. So you can contribute. Uh, my bank detail and my PayPal detail are provided in the description as well. ठीक है guys, so take care and have a good time.